नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो आज मैं फिर से आ गई हूँ आप लोगों के बीच एक नए रेसिपी के साथ। अगर रेसिपी पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाएँगे सिर्फ़ एक कटोरी सूजी से बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा स्नैक के रूप में नाश्ता। तो उसके लिए यहाँ पर हम एक कटोरी सूजी लिए हैं, आप कोई भी सूजी ले सकते हैं। तो चलते हैं गैस के तरफ़। तो गैस पर हम एक कढ़ाई चढ़ा दिए हैं और कढ़ाई अच्छा गर्म हो गया है। तो एक चम्मच हम तेल डाल देंगे और तेल को गर्म होने देंगे। तो तेल गरम हो गया है तो आधा चम्मच हम राई डाल दिए हैं और राई चटकने लगा है तो यहीं पर हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। और जीरा और राई दोनों चटक गया है तो यहीं पर हम सूजी को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम थोड़ा देर भून लेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा देर ही भूनेंगे। इसका कलर चेंज नहीं करना है, हल्का रोस्ट कर लेना है। तो देखिए ये हल्का रोस्ट हो गया है तो यहीं पर हम पानी ऐड करेंगे। तो एक कटोरी हमारा सूजी था तो हम दो कटोरी पानी डाल रहे हैं। तो देखिए हम दो कटोरी पानी डाल दिए हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे इसको। और इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे चटपटा टेस्ट देने के लिए। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और आधा चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर डाल रहे हैं, थोड़ा सा गरम मसाला डाल रहे हैं और आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं और दो हरी मिर्च को बारीक काट करके डाल रहे हैं और छोटा चम्मच से आधा चम्मच हम नमक डाल रहे हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं और नमक डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हल्का गाढ़ा हो गया है तो इसमें हम आधा कटोरी पानी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं। और इसको हम इसी तरीके से पकाते हुए डो के फॉर्म में बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इसी तरीके से जैसे जैसे पकेगा वैसे वैसे गाढ़ा होते जाएगा। तो देखिए ये डो की तरह बन करके तैयार हो गया है, देख सकते हैं। कढ़ाई छोड़ने लगा है तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे।
तो देखिए हमारा डो ठंडा हो गया है, इसे हम छू सकते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, बड़ा सा प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि मसलने में आसानी रहेगा। और इस तरीके से हल्का हाथों से हम अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे। जितना अच्छा से मसलेंगे उतना अच्छा नाश्ता बन कर के तैयार होगा। तो इसी तरीके से मसल कर हम डो की तरह बना करके तैयार कर लेंगे।
तो इसको हम अच्छे से मसल कर चिकना कर लिए हैं। अब इसमें से हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा बड़ा सा लोई तुरकर और इसे इकट्ठा कर लेंगे। इस तरह से चार से पाँच लोई हम इसमें से निकाल लेते हैं। तो चार से पाँच लोई हमने निकाल लिए हैं तो इसे हम साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर हम एक चकला लिए हैं, इसी पर हम बना लेते हैं। तो इस तरह से हम बना लेंगे एकदम रोल की तरह घुमाकर। आप चाहे तो चॉपिंग बोर्ड पर भी बना सकते हैं। तो इसी तरीके से हम चकले पर बना लेते हैं। तो हम इसे रोल की तरह बनाकर लंबा कर लिए हैं। अब क्या करेंगे, एक चाकू के सहायता से हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा दूर पर काट लेंगे ऐसे। अगर नाइफ में चिपक रहा है तो थोड़ा सा तेल लगा दीजिए इसमें। तो हम एक रोल के काट लिए हैं। अब क्या करेंगे, इसमें से हम एक को लेंगे और इस तरह से हम दबाकर चिकना कर देते हैं ऐसे। और हथेली पर रखकर ऐसे हम इसका शेप दे देंगे, टिक्की का शेप। आप अपने मनपसंद शेप दे सकते हैं। तो देखिए कितना अच्छा नाश्ता बन चुका है स्नैक के रूप में। तो फिर से हम एक बनाकर दिखाते हैं। तो कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा इस तरह से कर देना है ऐसे, और हाथ पर रखकर हथेली से ऐसे दबा देना है। तो इसी तरीके से हम सारे स्नैक के बनाकर पहले तैयार कर लेती हूँ।
देखिए हम
इतना सारा नाश्ता बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ, इसे झट से फ्राई कर लेते हैं।
तो यहाँ पर तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। तो एक एक नाश्ता को हम तेल में डालेंगे। जितना कढ़ाई में आएगा उतना हम एक साथ डालेंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल हाई रखेंगे, नहीं तो लो कर देंगे तो नाश्ता हमारा टूटकर बिखर जाएगा। तो इसीलिए हम हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो देखिए जितना कढ़ाई में आया है उतना हम एक साथ डाल दिए हैं। इसे हम दो मिनट बाद पलटेंगे। तो दो मिनट हो गया है तो इसे हम पलट देते हैं। देख सकते हैं एक तरह से अच्छा क्रिस्पी हो गया है। तो इसे हम दूसरी तरफ पलट देते हैं। तो इसी तरीके से हम सारा नाश्ता को पलट देंगे और इसे हम चार से पाँच मिनट में अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन आने तक।
तो चार से पाँच मिनट हो गया है और देख सकते हैं हमारा नाश्ता बहुत ही अच्छा फ्राई हो गया है। देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ गया है और बिल्कुल फूला फूला सा नाश्ता बन करके तैयार हुआ है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लिए हैं और बाकी का नाश्ता हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो दूसरा बैच भी हम लगा दिए हैं और इसको भी हम इसी तरीके से गोल्डन ब्राउन आने तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
तो हमने सारा नाश्ता फ्राई कर लिए हैं। ये हमारा एक कटोरी सूजी से बहुत सारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है, देख सकते हैं। बारिश का मौसम है, अगर आप प्याज का कचौरी या पकौड़ी खाकर बोर हो गए होंगे तो सूजी से इस तरह का नाश्ता बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार का नाश्ता बनकर तैयार होता है। ख़ास बात तो ये है कि इसमें बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, कम समय में झट से बनकर तैयार हो जाता है। तो आज का रेसिपी आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा और वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल के सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।